हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आज हम long run total cost curve, दीर्घकालीन कुल लागत वक्र के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि आपने जो है वो टोटल कॉस्ट कर्व को पढ़ा हुआ है, बट आपने इससे पहले जो वीडियोस देखी थी वो आपकी शॉर्ट रन की थी, ठीक है, यानी कि आपने वहाँ पर अल्पकाल में उसको पढ़ा हुआ था। आज हम इस वीडियो में इसको लॉन्ग रन में पढ़ने वाले हैं। तो आपको पता है कि आपके, अ, जो टोटल कॉस्ट होती है उस टोटल कॉस्ट में आप टोटल फिक्स्ड कॉस्ट यानी कि कुल परिवर्ती लागत और कुल स्थिर लागत टीवीसी दोनों को जो है वो आप कवर करते हैं, ठीक है। बट हम, हम जब बात करेंगे एसटीसी की, तो जो एसटीसी होगा वो आपको इन दोनों को कंटेन करके रखेगा, मतलब short run total cost curve यानी अल्पकालीन कुल लागत वक्र। अब इन अल्पकालीन कुल लागत वक्रों से ही आपके पास एलटीसी कर्व जो है वो बनके आएगा, ठीक है, यानी कि long run total cost curve, दीर्घकालीन कुल लागत वक्र। अब ये जो दीर्घकालीन कुल लागत वक्र होगा आपका वो एक रिलेशनशिप को शो करेगा। वो शो करेगा कि जो एलटीसी है वो लेस देन इक्वल्स टू होगा एसटीसी के, मतलब long run total cost curve दीर्घकालीन कुल लागत वक्र कम होगा या इक्वल होगा किसके, आपके एसटीसी के, मतलब short run total cost curve. Because of, क्योंकि लॉन्ग रन में आपके पास मतलब दीर्घकाल में आपके पास जो कॉस्ट होती है, लागत होती है, वो कम होना लग जाती है, ठीक है, क्योंकि वो कॉस्ट आपकी अब बहुत ज़्यादा वेरिएबल्स पर जो है वो डिवाइड हो जाती है। जैसे शॉर्ट रन में अगर हम बात करें तो आपके पास दो यूनिट हैं और आपके पास एक हज़ार रुपये की कॉस्ट आती है, तो इन दो यूनिट पर पाँच पाँच सौ रुपये की जो कॉस्ट है वो डिवाइड होगी। बट आपके पास लॉन्ग रन में बहुत सारे रिसोर्सेज होते हैं, बहुत सारी यूनिट्स होती हैं रिसोर्सेज की, तो आप मान लीजिए अगर आपके पास हंड्रेड यूनिट्स हैं तो इस एक हज़ार रुपये की कॉस्ट आपकी इन पर डिवाइड होगी। इसका मतलब है ये जो है वो दस दस रुपये की कॉस्ट हर यूनिट पर जो है डिवाइड हो जाएगी। तो इससे आपके पास जो long run total cost curve है यानी दीर्घकालीन कुल लागत है वो कम होती है, ठीक है दोस्तों। तो इसको हम जो है एक डेफिनेशन के थ्रू भी समझ सकते हैं। आप डेफिनेशन सुन लीजिए और लिख लीजिए इस डेफिनेशन को। डेफिनेशन है दीर्घकालीन कुल लागत उत्पादन के, दीर्घकालीन कुल लागत उत्पादन के किसी स्तर की न्यूनतम लागत है जब सभी साधन परिवर्तनशील हों। सभी साधन परिवर्तनशील होने का मतलब है कि फिक्स्ड और वेरिएबल फैक्टर्स यानी स्थिर और परिवर्ती कारक दोनों बदल सकते हैं, वो लॉन्ग रन में बदले जा सकते हैं, है ना। तो इंग्लिश वाले बच्चे लिखिए, the long run total cost of production, the long run total cost of production is the least possible cost, is the least possible cost producing any given level of output Producing any given level of output when all inputs are variable. सारे के सारे इनपुट्स क्या होंगे वहाँ पर, वेरिएबल होंगे। क्लियर दोस्तों? तो सारे के सारे इनपुट्स जब हमारे पास वेरिएबल होंगे तो उस केस में हमको इस चीज़ को देखना है। ठीक है, तो देखिए डायग्राम बनाएंगे हम और समझेंगे डायग्राम के थ्रू। तो आप सभी भी डायग्राम नोट कर लीजिएगा अच्छे से, और मेरे साथ साथ बनाना चाहते हैं तो मेरे साथ साथ बना भी सकते हैं। यहाँ पर हम लोग आउटपुट को दिखाएंगे, कितना हमने जो है वो निर्गत को निकाला है, ठीक है, कितना कितना उत्पादन हुआ है, और यहाँ पर हम अपनी दिखाएंगे टोटल कॉस्ट, कुल लागत को। ठीक है, तो आपके पास जो short run total cost curves बनेंगे बच्चे वो कुछ इस टाइप से आपके पास होगा। ये सपोज that मान लीजिए एस टी सी वन हो गया, और इसके बाद इसी तरीके से हम जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं, या आप इसको आ, कुछ भी नाम दे दीजिए, ठीक है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये हो गया आपके पास एक और टोटल Cost Curve. ठीक है, तो मैं इसको दोबारा से बना देता हूँ। ये हो गया आपके पास एक और, हम्म, दोस्तों थोड़ा सा ये डिफरेंट हो जा रहा है। ये हो गया आपके पास एक और total cost curve S T C two. ठीक है, तो अब क्या होगा कि जहाँ जहाँ पर आपके पास ये दोनों कॉस्ट की मिनिमम कॉस्ट जो आ रही है, मतलब जो ले, लो लेवल जो आ रहा है, जो ऑप्टिमम लेवल है, उन दोनों ऑप्टिमम लेवल को हम छूते हुए एक कर्व ड्रॉ करेंगे और वही आपका जो है एल टी सी कर्व होगा, यानी कि long run total cost curve बच्चे। ठीक है, रुक जाइए, हम्म हम्म that's it. ठीक है, ये हो गया आपके पास रेड लाइन से ड्रॉ हुआ L T C long run total cost curve, जो कि short run total cost curve दोनों short run total cost curve से मिलाकर बना हुआ है, जहां पर इनके ऑप्टिमम कॉस्ट का लेवल आ रहा था। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आप समझे होंगे कि इसको कैसे डिराइव करना है और ये हमको क्या चीज़ बता रहा है। तो अगर मैं एक डायग्राम में अलग से long run total cost curve को ड्रॉ करना चाहूँ तो basically long run total cost curve आपका कुछ इस तरीके से होगा। ठीक है, दीर्घकालीन कुल लागत वक्र, ये आपको समझ में आया होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि एलटीसी में पहले आ, पहले घटती दर पर आपका जो कॉस्ट होता है, फिर इसके बाद नेक्स्ट ये जो है वो बढ़ती दर पर आपकी कॉस्ट जो है वो बढ़ने लग जाती है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आपके पास पहले जो है घटती दर से आपकी टोटल कॉस्ट हो रही है, क्योंकि स्टार्टिंग में प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, तो जब प्रोडक्शन ज़्यादा होता है तो आपकी कॉस्ट कम आती हैं, और जैसे जैसे आपके पास प्रोडक्शन कम होने लगता है कॉस्ट ज़्यादा आने लग जाती है, तो ये इंक्रीजिंग रेट पर बाद में इस वाले जो डार्कर पॉइंट मैं बना रहा हूँ इसमें ये इंक्रीजिंग रेट पर प्रोडक्शन बढ़ रहा होगा और डिक्रीजिंग रेट पर प्रोडक्शन बढ़ रहा होगा, इस वजह से कॉस्ट आपकी इंक्रीजिंग रेट पर बढ़ रही है। क्लियर बच्चे, यहाँ तक कोई भी दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए, बहुत अच्छे से आप चीज़ों को समझ रहे हैं मेरे साथ। तो इस वीडियो में आज इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे अपना long run average cost curve या एनवेलप कर्व। ठीक है, लिफाफा वक्र या दीर्घकालीन औसत लागत वक्र, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है सिक्स टू टेन मार्क्स का। ठीक है दोस्तों, तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें, शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ। अगर आप एक न्यू व्यूअर हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप जो है चैनल पे कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। और अध्ययन CLASSES ऐप डाउनलोड कर लीजिए, फुल कोर्स मिल जाते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे मेरे इस नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिएगा तो मैं आपको कोर्सेज प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम सभी। ठीक है दोस्तों।